नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं technical government job study official YouTube channel. तो दोस्तों, October के इस महीने में आ चुकी है नई बम्पर भर्तियां, जिसकी पूरी जानकारी हम लेकर आए हैं आज के इस वीडियो में। अगर दोस्तों आप भी एक सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं जल्द से जल्द, अगर आप कम से कम आठवीं पास हैं, दसवीं पास हैं, बारहवीं पास है, स्नातक ग्रेजुएट पास है, तो हंड्रेड परसेंट आपको एक Government Job मिलने वाली है केवल आज के इस वीडियो के माध्यम से। जी हां दोस्तों, हम आपको बताएंगे कैसे आप एक Government Job पा सकते हैं बम्पर भर्तियों के लिए अप्लाई करके। ऑल इंडिया से आवेदन मांगे जा रहे हैं, इंतजार मत कीजिएगा, अभी के अभी अप्लाई कीजिएगा, आपको एक नौकरी मिलने वाली है। तो दोस्तों यहां पर जो भर्ती निकाली गई है October के इस महीने में निकाली गई है, जो कि सरकारी नौकरी है। टोटल पद जो है आप देखते हैं पिचहत्तर हजार से अधिक है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड प्लस यहां पर वैकेंसीज हैं। Railway, SSC, bank, police, army, post office, हर एक स्टेट से भर्ती निकाली गई है, जिसकी एक एक करके आपको जानकारी देंगे। और योग्यता कम से कम आठवीं पास रखी गई है। अगर आप मान लीजिए केवल आठवीं क्लास पास भी है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं, स्नातक ग्रेजुएट पास हैं, या फिर अगर आप आईटीआई डिप्लोमा डिग्री पास भी हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं इन बम्पर भर्तियों के लिए। हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सिर्फ आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, कौन कौन सी बातें हैं आगे हम आपको बताएंगे। वहीं यहां पर जो सैलरी आपको मिल रही है पच्चीस हजार से लेकर के पिचासी हजार रुपए पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है, तो सैलरी भी काफी अच्छी मिल रही है। सैलरी के अलावा आप सभी को सरकारी डिपार्टमेंट से जो बेनिफिट मिलना होता है वो भी आपको दिया जाता है, तो वो किस प्रकार होगा वो आप नोटिफिकेशन में भी चेकआउट कर सकते हैं। वहीं जो भर्तियां हैं ऑल इंडिया की भर्तियां हैं, मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट जो हैं अप्लाई कर सकते हैं, मतलब लड़कों के साथ साथ लड़कियां भी इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकती हैं। दोस्तों इस भर्तियों में से कुछ भर्तियां ऐसी हैं जिसके लिए आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी। अगर आप बिना एग्जाम के भी एक Government Job पाना चाहते हैं तो October के इस महीने में बिना एग्जाम के भी सीधी भर्तियां निकाली गई है, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। कौन-कौन सी भर्तियां हैं आगे आपको बताते हैं, लेकिन वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको सारी जानकारी देंगे। वीडियो का हर एक पार्ट आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और दोस्तों आज ही हमारे official YouTube channel technical government job study को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये जो चैनल है इंडिया का सबसे नंबर वन एजुकेशन चैनल है, जहां पर आपको सबसे पहले नई जॉब की जानकारी दी जाती है, ठीक है, वो भी हंड्रेड परसेंट रियल जानकारी, ठीक है। तो यहां पर ये रहा बटन सब्सक्राइब करने का, इसे दबा दीजिएगा। पास में आपको एक घंटी का बेल आइकन मिलेगा, उसको दबा करके ऑल कीजिएगा, तभी आपको नई भर्तियों का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा, ठीक है। आप चाहें तो दोस्तों हमारे चैनल पर विजिट करके नई भर्तियों की जानकारी ले सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। रोजाना आपको नई भर्तियों की जानकारी सबसे पहले यहां पर दी जाती है। तो वेबसाइट पर भी विजिट कीजिएगा, ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है tips viral buzz dot X Y Z.
यहाँ पर भी आपको नई भर्तियों की जानकारी सबसे पहले दी जाती है। आप चाहें तो इसे चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी डाउट है तो कमेंट भी कीजिएगा। चलिए आपको सीधा वेबसाइट पर लेके चलते हैं, डेस्कटॉप पर, और एक एक करके आपको भर्तियों की जानकारी देते हैं।
दोस्तों हम आ चुके हैं सीधा कंप्यूटर स्क्रीन पर यानी कि डेस्कटॉप पर, और एक एक करके आपको भर्तियों की जानकारी देंगे। शुरुआत करते हैं पहले नंबर की भर्ती के साथ, जो कि भारतीय डाक विभाग यानी कि पोस्ट ऑफिस की भर्ती है। इसके बाद और भी अलग-अलग सरकारी डिपार्टमेंट की भर्तियां हैं, उसकी जानकारी हम आपको देंगे, जैसा कि railway, SSC, bank, police, army, post office, इन सभी सरकारी डिपार्टमेंट से भर्तियां आ चुकी है। तो पहले नंबर की भर्ती है पोस्ट ऑफिस की भर्ती, जो कि इंडिया पोस्ट ऑफिस यानी कि डाक विभाग की भर्ती है। यहां पर नोटिफिकेशन जो है जारी हो चुका है। फाइनली आपको दिखा दें, नोटिफिकेशन यहां पर आ चुका है। एमटीएस की भर्ती है, मल्टीटास्किंग स्टाफ की, पोस्टमैन की भर्ती है, मेल गार्ड की भर्ती है, पीएएसए यानी कि पोस्टल असिस्टेंट और शॉर्टिंग असिस्टेंट की भर्ती और क्लर्क की भर्ती है। इन भर्तियों के आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं, जो कि ऑल इंडिया की भर्ती के हैं। मेल फीमेल सभी कैंडिडेट जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। 45,800 यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है और इसके लिए सैलरी आपको 18,000 से इक्यासी हजार रुपये पर मंथ मिल रही है, ठीक है। और यहाँ पर जो एज लिमिट है वो है कम से कम 18 साल, मैक्सिमम है 40 साल। दोस्तों अगर आपकी एज है 18 से 40 तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। आयु सीमा में छूट भी है एससी एसटी ओबीसी कैंडिडेट्स को, जो कि सरकार के नियमानुसार आपको मिलने वाली है छूट। और एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए 100 रुपये है, जिसका पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना है। बाकी दोस्तों यहाँ पर एससी एसटी के लिए बिल्कुल फ्री है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो कम से कम टेंथ क्लास पास कैंडिडेट जो हैं इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएट पास भी अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले आपके पास में ये सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार होने चाहिए, जिसकी लिस्ट यहाँ पर दे रखी है। जैसा कि आपके एजुकेशन के सर्टिफिकेट, 10वीं 12वीं ग्रेजुएट जो भी आपकी, अ, क्वालिफिकेशन है वो आपके सर्टिफिकेट यहाँ पर पूरे होने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आईडी प्रूफ में आपको कुछ भी लगाना होगा जो कि गवर्नमेंट द्वारा इश्यू होना चाहिए, जैसा कि Aadhaar card, voter ID, driving licence या पासपोर्ट, जो भी आपके पास है आप लगा सकते हैं। और जो भी सर्टिफिकेट या लाइसेंस है वो आप लगा सकते हैं। और यहाँ पर आधार कार्ड भी लगा सकते हैं आप। और यहाँ पर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए आपकी, एड्रेस प्रूफ देना है या आईडी प्रूफ आप कुछ भी दे सकते हैं। उसके बाद आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है एससी एसटी का वो आप लगा सकते हैं। ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। और अप्लाई कैसे करना होगा सारी जानकारी यहाँ पर आपको दे रखी है, ठीक है। आवेदन जो है 25 सितंबर से 28 अक्टूबर तक चलेंगे। अप्लाई करने का लिंक भी आपको यहां पर दिया गया है। बाकी आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर की भर्ती की ओर, जो कि आरआरबी यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से निकाली गई है नई भर्ती, ठीक है। तो दोस्तों फाइनली आरआरबी यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से NTPC non technical popular category की भर्ती आ चुकी है। केवल ट्वेल्थ पास के लिए भर्ती है, जो कि अंडर ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी है। यहां पर जो पोस्ट जारी की गई है वो है ट्रेन क्लर्क की पोस्ट और कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की पोस्ट है, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट की पोस्ट है और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की पोस्ट है। 3445 पोस्ट पर भर्ती है, जिसके आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। 21 सितंबर से 20 अक्टूबर तक आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया की जॉब है, मेल फीमेल सभी के लिए। और सिलेक्शन के प्रोसेस में सीबीटी बेस आपका एग्जाम होगा, स्टेज 1 और स्टेज 2, दो स्टेज में मेडिकल टेस्ट होंगे और फाइनली आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। यहाँ पर सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा वो आप यहाँ से देख सकते हैं, ताकि आप तैयारी अच्छे से कर सकें। तो यहाँ पर 100 सवाल होंगे, 100 नंबर के, 1.5 घंटे का आपको समय मिलेगा। स्टेज 1 में आप चेकआउट कर सकते हैं।
वहीं स्टेज टू में आपके डेढ़ सौ, माफ़ कीजिएगा, एक सौ बीस सवाल होंगे, एक सौ बीस नंबर के, और डेढ़ घंटे का आपको समय मिलेगा। एक बात का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर आपकी वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है, तो उसका भी आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है। वहीं इस भर्ती के लिए जो एज लिमिट है वो है कम से कम अठारह, मैक्सिमम छत्तीस साल है और आयु सीमा में छूट है। और सैलरी आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से इक्यासी हज़ार रुपये पर मंथ मिल रही है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ है, एस सी एस टी के ढाई सौ है, जिसका पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना है। और क्वालिफिकेशन में केवल ट्वेल्थ पास कैंडिडेट जो हैं इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स होनी चाहिए, जैसे कि आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होनी चाहिए, signature, Aadhaar card, voter ID, driving licence, ration card, जो भी आपका आईडी या एड्रेस प्रूफ है वो आप लगा सकते हैं इनमें से चारों में से कोई भी एक। उसके बाद आपका कास्ट सर्टिफिकेट आता है, S C S T OBC का जो भी आपका सर्टिफिकेट है वो आपको लगाना होगा सेंट्रल का। और दसवीं की मार्कशीट एज प्रूफ में आप लगा सकते हैं दसवीं की मार्कशीट या फिर आपका बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको लगाना होगा। और अप्लाई कैसे करना है वो पूरी जानकारी यहाँ पर आपको दे रखी है। और आवेदन मैंने आपको बताई दी है कब से कब तक चलेंगे, इक्कीस सितंबर से बीस अक्टूबर तक जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का लिंक भी आपको यहाँ पर दिया गया है, अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं एक और नई भर्ती की ओर, जो कि केनरा बैंक की भर्ती है, ठीक है। केनरा बैंक में भी आ चुकी है इस साल दो हज़ार चौबीस की नई भर्ती, बम्पर भर्ती है, तीन हज़ार पदों पर भर्ती है, ग्रेजुएट अप्रेंटिस के पदों पर। इसके आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं, जो कि ऑल इंडिया की भर्ती के हैं, मेल फीमेल सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन के प्रोसेस में आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया की रहने वाली है और एज लिमिट जो है बीस से अट्ठाईस साल रखी गई है, आयु सीमा में छूट भी है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ है, S C S T P W के लिए बिल्कुल फ्री है। और यहाँ पर पेमेंट जो है दोस्तों आप सभी को ऑनलाइन करना होगा, आप किसी भी माध्यम से पेमेंट करा सकते हैं। क्वालिफिकेशन में केवल ग्रेजुएट डिग्री पास कैंडिडेट जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। और स्टाइफंड आपको पंद्रह हजार रुपये पर मंथ मिलने वाला है, एक साल की आपकी ट्रेनिंग होने वाली है। और अप्लाई कैसे करना होगा कंप्लीट जानकारी आपको यहाँ पर दे रखी है। अप्लाई करने से पहले इसको चेकआउट कीजिएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं एक और नई भर्ती की ओर, जो कि एसएससी जीडी की भर्ती है। जी हां दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की तरफ से कांस्टेबल जीडी की भर्ती आ चुकी है। नोटिफिकेशन यहां पर आउट हो चुका है। अलग अलग पोस्ट पर यहां वैकेंसीज हैं, तो यहां पर अलग अलग फोर्स से वैकेंसीज निकाली जा रही है। BSF, CISF, CRPF, ITBP, SSB, SSF, GD, Assam rifle की भर्ती है। अलग अलग यहां पर फोर्स यानी कि डिफेंस से भर्ती निकाली गई है। लगभग आप देख सकते हैं उनचालीस हजार, मतलब चालीस हजार ही पद आप मान के चलिए कि यहां पर निकाले गए हैं। ऑल इंडिया की भर्ती है, मेल फीमेल सभी के लिए। दोस्तों यहाँ पर आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं और सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ से लगभग सत्तर हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिल रही है। सिलेक्शन के प्रोसेस में सीबीटी बेस आपका एग्जाम होगा और आपका फिजिकल टेस्ट होगा। अगर आप सीबीटी पास करेंगे तो आपको यहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और जॉब लोकेशन ऑल इंडिया की है। एज लिमिट जो है कम से कम अठारह है, मैक्सिमम तेईस साल है और आईसीयू में छूट है।
एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए सौ है, एससी एसटी के लिए फ्री और पेमेंट सिर्फ आपको ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में दसवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और सिलेबस आप यहां से देख सकते हैं किस प्रकार आपको तैयारी करनी है। फिजिकल क्या रहेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या होंगे और अप्लाई कैसे करना है। चौदह October तक आपको अप्लाई करना होगा। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ ही सेकंड में आपके सामने आ जाएगा नोटिफिकेशन। चौदह October तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अप्लाई कीजिएगा आज ही, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं एक और नई भर्ती की ओर, जो कि आर्मी की भर्ती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बिना फिजिकल यानी कि बिना दौड़ के आर्मी में नौकरी पाना चाहते हैं तो आर्मी स्कूल से आ चुकी है नई भर्ती। पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी के पदों पर भर्ती है, जिसके आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया की भर्ती है। सिलेक्शन के प्रोसेस में सिर्फ आपका इंटरव्यू होगा और आपका यहाँ पर जो है स्किल टेस्ट लिया जाएगा। सैलरी आपको इस पर रोज मिल रही है। जॉब लोकेशन आर्मी स्कूल की है। एज लिमिट जो है अठारह से चालीस है और आयु सीमा में छूट है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए और एससी एसटी के लिए सभी के लिए तीन सौ पिचासी रुपये है, जिसका पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ और ग्रेजुएट पास कैंडिडेट जो हैं अप्लाई कर सकते हैं और पच्चीस October तक आपको अप्लाई करना होगा। यहां से आपको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है। ये रहा नोटिफिकेशन, चेकआउट कीजिएगा। अब एक और सरकारी नौकरी का नोटिफिकेशन जारी किया गया जिसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। तो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट यानी कि समाज कल्याण विभाग की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। दोस्तों यहाँ पर अलग अलग पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस की भर्ती भर्ती है, असिस्टेंट टीचर की है, नर्सिंग ऑफिसर की है, कोऑर्डिनेटर की है, लाइब्रेरियन की है, सुपरवाइजर की है, कंप्यूटर ऑपरेटर की है, केस वर्कर की है, कुक की है, हेल्पर की है, सिक्योरिटी गार्ड और ड्राइवर की भर्ती है। बारह हज़ार पाँच सौ पदों पर भर्ती है, जिसके आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल ओवर इंडिया की ये जॉब है। एज लिमिट जो है अठारह से पैंतालीस साल है, आयु सीमा में छूट है। सिलेक्शन के प्रोसेस में सिर्फ आपका इंटरव्यू होगा। सैलरी पंद्रह हज़ार से पिचासी हज़ार रुपये पर मंथ है और एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है। क्वालिफिकेशन में दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट पास के लिए जॉब है। अप्लाई कीजिएगा। अगर आप मान लीजिए दसवीं पास भी है तो अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है पूरी जानकारी यहाँ पर है और ये रहा लिंक, ठीक है, अप्लाई कीजिएगा। अब एक और नई भर्ती की ओर चलते हैं जो कि State Bank of India SBI bank की तरफ से निकाली गई है। तो finally State Bank of India SBI में भी आ चुकी है नई भर्ती। स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर एससीओ की पोस्ट पर भर्ती है। डिप्टी मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है एक हज़ार चार सौ सत्तानवे यानी कि लगभग पंद्रह सौ पोस्ट पर भर्ती है। इसके आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया की भर्ती है। सिलेक्शन के प्रोसेस में आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, सिर्फ आपका इंटरव्यू होगा या फिर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। और सैलरी छत्तीस हज़ार से अठहत्तर हज़ार दो सौ तीस रुपये पर मंथ है। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया की है। एज लिमिट जो है अठारह से पैंतीस साल रखी गई है। आयु सीमा में छूट है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए सात सौ पचास है, S C S T ex serviceman के लिए बिल्कुल फ्री है और पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में यहाँ पर डिग्री पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना होगा सारी जानकारी यहाँ पर दे रखी है। अप्लाई करने से पहले से चेकआउट कीजिएगा।
अब रेलवे की नई भर्ती का नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हो चुका है, तो हम बात कर रहे हैं ईस्टर्न रेलवे की नई भर्ती के बारे में। यहाँ पर 3115 पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। अलग अलग ट्रेड में भर्ती है, fitter, welder, machinist, blacksmith, carpenter, lineman, wireman, अलग अलग पोस्ट पर भर्ती है। इसके आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं जो कि ऑल इंडिया की भर्ती के हैं। सिलेक्शन के प्रोसेस में मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा, कोई भी एग्जाम नहीं होगी, ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा। ईस्टर्न रेलवे की जॉब लोकेशन है और एज लिमिट जो है 15 से 24 साल है, आयु सीमा में छूट भी है। वहीं एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए 100 है और एससी एसटी वुमेन के लिए फ्री है। पेमेंट आप सभी को जनरल ओबीसी को ऑनलाइन करना होगा। क्वालिफिकेशन में 10वीं, आईटीआई, 12वीं पास कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं और 23 October तक आपको अप्लाई करना होगा। यहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ ही सेकंड में नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप देख सकते हैं आवेदन कब से कब तक चलेंगे और ये रहा अप्लाई करने का लिंक, अप्लाई कीजिएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं एक और नई भर्ती की ओर, जो कि एलआईसी यानी कि भारतीय जीवन बीमा निगम, life insurance corporation of India की तरफ से निकाली गई है नई भर्ती। जी हां दोस्तों, एलआईसी में आ चुकी है इंश्योरेंस एडवाइजर की नई भर्ती, जिसके आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सैलरी पचास हजार रुपए तक महीना आपको मिल रही है और इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन होगा बिना एग्जाम के। एज लिमिट जो है 18 से 60 है, आयु सीमा में छूट है और क्वालिफिकेशन में 10वीं, 12वीं और ग्रेजुएट पास सभी कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर अप्लाई कैसे करना होगा पूरी इंफॉर्मेशन दी गई है और 8 October तक अप्लाई कर सकते हैं। यहां से आपको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है, तो नोटिफिकेशन आपके सामने आ जाएगा कुछ ही सेकंड में, ये रहा, ठीक है, अप्लाई कीजिएगा। यहां पर आपको लिंक भी दिया गया है। अब एक और नई भर्ती की बात करते हैं जो कि ईसीजीसी की नई भर्ती है, प्रोबेशनरी ऑफिसर यानी कि पीओ की पोस्ट पर 40 पोस्ट पर भर्ती है। आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सिलेक्शन के प्रोसेस में रिटन एग्जाम और आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। सैलरी आप देख सकते हैं बासठ हजार रुपए तक आपको पर मंथ मिल रही है। ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है और ऑल इंडिया के मेल फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए आप देख सकते हैं 900 है, एससी एसटी पीडब्ल्यू के लिए 175 है। पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना है। बाकी क्वालिफिकेशन में डिग्री पास कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। 13 October तक आपको अप्लाई करना होगा। यहां पर आपको लिंक दिया गया है नोटिफिकेशन के साथ, अप्लाई जरूर कीजिएगा। अब बात करते हैं डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation की नई भर्ती के बारे में, जो कि ग्रेजुएट अप्रेंटिस की भर्ती है, जिसके आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। टोटल 30 वैकेंसीज हैं। सिलेक्शन के प्रोसेस में मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। एज लिमिट 18 से 37 साल है, आयु सीमा में छूट है। नौ हज़ार रुपये एज ए स्टाइफंड आपको मिल रहा है। ऑल इंडिया की जॉब है, बिना फीस के अप्लाई करना है और डिग्री पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपको लिंक दिए गए हैं। बाकी अधिक जानकारी के लिए दोस्तों आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, tips viral buzz dot X Y Z पर। यहाँ पर आपको नई भर्तियों की जानकारी दी जाती है। सबसे पहले आप चाहें तो इसे चेकआउट कर सकते हैं, गूगल में भी टाइप करके सर्च कर सकते हैं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.